जय हिंद दोस्तों, अगर आप लोग भी 2025 में मैट्रिक का एग्ज़ाम देने वाले हैं और आप लोगों का भी मैथ थोड़ा बहुत कमज़ोर है तो आज हम इस वीडियो में मैथ का 100 परसेंट एग्ज़ाम में लड़ने वाला ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताने वाले हैं और बहुत बढ़िया से आपको समझाएंगे भी। तो अच्छे से आप लोग वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि एक दो लड़के का कमेंट आया था कि सर जी सौ परसेंट लड़ने वाला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताइए। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो शुरुआत करते हैं। अच्छे से एक एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को समझना और जहाँ पर ना समझ में आए आप हमसे पूछिएगा। दोस्तों पहला नंबर क्वेश्चन है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या। तो दोस्तों सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है? दो होती है, दो होती है, उसके बाद से तीन, उसके बाद से पाँच, उसके बाद से सात। मतलब कि अभाज्य संख्या उसे कहते हैं जो किसी भी अंक से ना कटे, या तो अपने खुद के अंक से कटेगा या तो एक से कटेगा। तो जैसे कि दोस्तों अभाज्य संख्या में दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, ग्यारह हो गया, तेरह हो गया, ये सब या तो एक से कटेगा या तो खुद के अंक से कटेगा, बाकी दूसरा अंक से नहीं कटेगा। तो ये हमारा अभाज्य होता है। और बोर्ड एग्जाम में एक क्वेश्चन रहता है कि आपको अभाज्य संख्या पहचानना है, ठीक है ना। और आपका दोस्तों दूसरा नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है। दोस्तों हम रूट पाँच और रूट पाँच को जोड़ेंगे ना तो दो रूट पाँच मिलेगा, तो ये हमारा परिमेय नहीं होगा। और ऑप्शन नंबर ये देखिए, सात तरीके सात तरीके इक्कीस तीन बार में कटेगा, रूट तीन बार में, और रूट तीन भी अपरिमेय नहीं है, अपरिमेय है। और डी नंबर में भी बाटा में रूट तीन दिया है तो ये भी अपरिमेय है। लेकिन दोस्तों ऑप्शन नंबर सी को देखिए, अगर आप रूट ग्यारह में रूट ग्यारह में गुणा करते हैं ना तो रूट एक सौ इक्कीस मिलेगा और एक सौ इक्कीस का वर्गमूल ग्यारह मिल जाता है, तो ग्यारह रूट से बाहर आ गया तो ये हमारा परिमेय संख्या मिल गया। अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों तीन नंबर कि ग्यारह बटे पंद्रह का दशमलव प्रसार होगा। दोस्तों आपको मैं बता देना चाहता हूँ, अगर आप ये ऐसा क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में बहुत पूछता है तो एक बात याद रखना, ऊपर में कुछ भी रहे लेकिन जो नीचे वाला हमारा मान रहता है ना उसका दो का पावर, दो का पावर पा, ए, दो का पावर क्या, दो का पावर दोस्तों एम और पाँच के पावर एन के रूप में होना चाहिए। मतलब कि गुणनखंड तोड़ो और दो पाँच के रूप में मिलना चाहिए। तो दो पाँच के रूप में मिलेगा तो शांत होगा और नहीं मिलेगा तो अशांत होगा। तो बताइए पंद्रह को फैक्टर तोड़ेंगे तो तीन और पाँच मिलेगा, तो पाँच तो है लेकिन दो नहीं है, दो के जगह पर तीन है। तो आपको मैंने बताया कि दो तीन हो, दो पाँच होगा तभी शांत होगा, उसके अलावा कोई भी आएगा वो अशांत हो जाएगा। तो आप पंद्रह में तीन आया है ना तो आपका अशांत हो जाएगा, क्योंकि तीन नहीं आना चाहिए, सिर्फ दो और पाँच आना चाहिए, या फिर सिर्फ दो भी रहेगा तो चलेगा, सिर्फ पाँच भी रहेगा तो चलेगा, लेकिन उसके अलावा अगर दूसरा अंक आएगा तो अशांत हो जाएगा, इसे याद रखिएगा। और अगला क्वेश्चन आपका चार नंबर है कि पाई किस प्रकार की संख्या है। दोस्तों पाई एक अपरिमेय संख्या होती है, ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और पाँच नंबर प्रश्न है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है। दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम अ, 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 अनेक परिमेय संख्या हो सकती है, अधिकतम अनेक परिमेय संख्या हो सकती है। तो आपका डी नंबर वाला पाँच का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, आप लोग याद रखिएगा, पाँच का डी नंबर वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
अगला दोस्तों आपका क्वेश्चन है छः नंबर, छः नंबर क्वेश्चन है कि तीन प्लस रूट तीन इंटू तीन माइनस रूट तीन किस प्रकार की संख्या है। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस तीन से ना इन दोनों में गुणा करेंगे, तो तीन में ती, तीन में तीन में गुणा करेंगे नौ, फिर तीन में माइनस रूट तीन से गुणा करेंगे तो माइनस तीन रूट तीन मिलेगा, ठीक है। फिर प्लस रूट तीन में तीन में गुणा करेंगे तो प्लस तीन रूट तीन मिलेगा, ओके। और रूट तीन में रूट तीन में गुणा करेंगे तो क्या मिलेगा, माइनस मिलेगा, माइनस रूट में नौ मिलेगा। तो आप बताइए ये और ये प्लस माइनस में कट जाएगा तो ये नौ मिलेगा माइनस, और रूट नौ का वर्गमूल क्या हो जाता है, तीन हो जाता है। तो नौ में से तीन गया छः, अब छः दोस्तों क्या हुआ, छः एक परिमेय संख्या हुआ, तो ऑप्शन नंबर ए वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका सात नंबर है कि सात नंबर क्वेश्चन है आपका दोस्तों कि तीन प्लस तीन प्लस दो रूट पाँच एक संख्या है। तो देखो रूट में पाँच कहीं भी आए, मतलब कि रूट में कोई भी संख्या किसी भी संख्या का पास में आ जाए, पास में, बगल में, ऊपर नीचे, जोड़ में, घटाव में, गुणा भाग में, कहीं भी आ जाए, अगर कोई भी एक मतलब कि अपरिमेय संख्या है तो समझ लो वो पूरा को ले डूबेगा, मतलब कि पूरा को अपरिमेय ही बना देगा। देखिए तीन बेचारा क्या है, परिमेय है, दो भी बेचारा परिमेय है, लेकिन रूट पाँच उसके साथ जुड़ गया है सबके साथ, इसलिए रूट पाँच अपरिमेय है तो इसलिए सबको अपरिमेय बना दिया। ये देखिए प्रश्न आपका अगला प्रश्न है कि रूट में पंद्रह बटे तीन, देखो ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है, तो तीन पचे पंद्रह कितना बार में कटेगा, रूट पाँच बार में, और रूट पाँच क्या है तो एक अपरिमेय संख्या है। ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, हो जाएगा ना। अब देखिए अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन विजातीय है। दोस्तों विजातीय का मतलब होता है कि अगर चार गो ऑप्शन दिया है तो तीन गो ऑप्शन एक जैसा होगा और एक गो ऑप्शन अलग होगा ना, तो जो अलग होगा वही आंसर हो जाएगा। तो आप भी बताइए तीन बटे पाँच क्या है, परिमेय संख्या, पच्चीस बटे नौ क्या है, परिमेय संख्या, और ये देखिए सोलह का वर्गमूल चार, दो और चार का वर्गमूल दो, तो चार बटे दो भी क्या है, तो एक परिमेय संख्या। लेकिन एक अकेले बेचारा सी नंबर है जो कि रूट में रूट दो बटे पाँच है, तो बेचारा रूट में तो आ गया, तो ये क्या होगा आपका अपरिमेय होगा। तो यही एक विजातीय विजातीय होगा इसमें से चार ऑप्शन में से, क्योंकि यही सबसे अलग है, बाकी सब एक जैसा है, लेकिन सी नंबर वाला आपका अलग है। दोस्तों आप लोग एकदम बिल्कुल अच्छे अच्छे वीडियो देखना चाहते हो बिल्कुल फ्री में, ठीक है ना, तो आप लोग हमारे WhatsApp Group को ज्वाइन कर लेना, बिल्कुल फ्री WhatsApp Group है। दोस्तों WhatsApp Group का लिंक दो जगह पर दिए हैं, इस कमेंट में हम पिन कर दिए हैं, जहाँ पर कमेंट करते हो ना जाओ, हम लिंक दिए हैं उसको आप लोग लाइक कर देना और उस लिंक पर क्लिक करके ग्रुप ज्वाइन कर लेना। और ना तो हमारे इससे आ, मतलब ना वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी WhatsApp Group का लिंक मिल जाएगा, आप उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छे से आपको वीडियो मिलेगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि रूट में तीन और रूट में बटा में बारह एक संख्या है, तो परिमेय संख्या होगा, लेकिन कैसे होगा दोस्तों हम आपको बता दे, देना चाहते हैं। एक दो क्वेश्चन पर टिक लग गया है, तो देखिए इसका आंसर कैसे होगा। दोस्तों आपको पता है ना कि क्या है, रूट में तीन और बाटा में रूट में आपका बारह है, तो रूट तीन से रूट बारह कटेगा ये एक बार में, और ये कटेगा रूट चार बार में।
तो एक हमारा ऊपर हो जाएगा और नीचे रूट चार का वर्गमूल दो हो जाएगा, तो क्या मिल जाएगा, एक बटे दो। तो क्या एक बटे दो परिमेय नहीं है? बिल्कुल है दोस्तों। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है? तो यहाँ रूट में है, यहाँ भी रूट में है, यहाँ भी रूट में है, और इन दोनों का, इन सब का वर्गमूल भी नहीं निकलेगा। लेकिन ऑप्शन नंबर बी को देखेंगे ना तो रूट दो ऊपर है रूट दो नीचे है, तो कट जाएगा तो ऊपर केवल दो मिलेगा, इसलिए बी नंबर वाला आंसर हुआ। और बारह नंबर तो ऐसे ही आपको पता है रूट में दो है तो ये एक अपरिमेय संख्या हुआ, ऑप्शन नंबर बी वाला हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है ना, सब लोग कर लीजिएगा। और अगला क्वेश्चन तेरह नंबर है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या है। दोस्तों सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है? दो होती है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है? दो होती है। आप लोग इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है ना दोस्तों। अब देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका है चौदह नंबर। ये क्वेश्चन है कि मौसा एक का, मौसा एक कमा वन इक्वल टू, तो देखिए इसका आंसर आपका एक होगा। लेकिन बहुत लोग सोचेंगे सर जी एक कैसे हो सकता है। पहले ये बताइए मेरे दोस्त कि अगर हम कहें आपसे कि एक कमा एक, एक कमा एक का आप एलसीएम निकालें तो आप कहेंगे सर जी नहीं कटेगा। तो एलसीएम बराबर आप कहेंगे सर जी ए में एक से गुणा कर देंगे तो एलसीएम ए मिल जाएगा, यही ना मिलेगा, तो एलसीएम ए मिल गया। और आपको एक फार्मूला पता है कि पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर में एलसीएम गुणे एचसीएफ। तो पहली संख्या ए है गुणे दूसरी संख्या एक है और बराबर में एलसीएम बराबर में क्या होगा, एलसीएम और गुणे क्या होगा, एचसीएफ होगा। एचसीएफ मतलब कि मौसा होता है, ओके, एचसीएफ मतलब मौसा होता है। तो एक गुण एक गुणे यह क्या होगा, एक गुणे एक हो जाएगा, ठीक है, और बराबर में एलसीएम का मान देखो निकाले हैं ए और गुणा में आपका क्या हो जाएगा, एचसीएफ हो जाएगा। क्या हो जाएगा गुणा में आपका, गुणा में आपका एचसीएफ हो जाएगा। तो ए से एक कट जाएगा तो एचसीएफ बराबर क्या मिलेगा, एक ही ना मिलेगा, इसलिए आंसर आपका होगा A number, sorry B number एक मिलेगा। वैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, अब मौसम पूछा है, मौसम ना ना यहाँ पर आपका क्या पूछा, वहाँ पर भी मौसम पूछा था और यहाँ पर भी मौसम पूछा है कि इसका मौसम क्या होगा। तो ये बताइए एलसीएम निकालिएगा तो क्या होगा, एलसीएम निकालिएगा तो ए में जीरो में गुणा करिएगा तो जीरो मिल जाएगा, क्योंकि एलसीएम निकालिएगा तो दोनों तो में का एलसीएम तो कटेगा नहीं, इसलिए दोनों का आपस में गुणा कर देंगे। ए गुणे एलसीएम क्या हो जाएगा, ए गुणे जीरो यानी कि आपका जीरो मिल जाएगा। अब वैसे ही करिए, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर में एलसीएम गुणे में H C F, H C F, तो बताइए क्या मिल जाएगा, तो ये तो जीरो हो जाएगा ना, तो मतलब कि क्या मिल जाएगा आपका एच सी एफ, आपका जीरो मिल जाएगा, मिलेगा ना। एक मिनट, एक मिनट दोस्तों, यहाँ पर एलसीएम जीरो मिलेगा ना, हाँ जीरो मिल जाएगा। क्या मिलेगा आपका? एच सी एफ जीरो मिल जाएगा। एकदम आसान क्वेश्चन है, जीरो मिल जाएगा कि ए, ए मिलेगा। देख लीजिए आप लोग, बहुत ही ये, मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए। ऐसा क्वेश्चन दोस्तों आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम में आते रहते हैं। नहीं जीरो नहीं मिलेगा, एक मिनट दोस्तों, जीरो नहीं मिलेगा, वन मिनट, इसका आंसर जीरो नहीं मिलना चाहिए। देखिए इसका आंसर जीरो नहीं मिलेगा क्योंकि आपका देखो एक प्रक्रिया आप लोग को याद होगा कि अगर ए, कोई भी मान दिया है एक कमा जैसे जीरो ही दिया है तो ये हमारा आर का काम करेगा। तो आर का काम कर रहा है, इसका मतलब कि यहाँ वाला मान हमारा एल एच सी एफ कहलाता है। अगर आर का मान जीरो मिल गया तो वहाँ पर हमारा एच सी एफ का मान क्या होगा, बगल वाला ए वही हो जाएगा एच सी एफ का मान, तो ए होगा इसका आंसर। सॉरी सॉरी हमने बाय the way mistake कर दिया। ओके आंसर ए होगा। ओके आप लोग याद रखना दोस्तों, इसका आंसर ए होगा, ठीक है ना, आपको याद रखना है। ओके अगर हम आप लोगों से पूछें कि जैसे कि पाँच कमा जीरो रहे तो इसका मसा क्या होगा, तो पाँच हो जाएगा। दस कमा जीरो का मसा पूछे तो मसा क्या होगा, दस कमा जीरो का तो दस हो जाएगा। कोई भी संख्या के साथ जीरो रहता है तो जो संख्या रहता है ना वही हमारा मसा हो जाता है। और सोलह नंबर प्रश्न है कि ए बराबर बी क्यू प्लस are में मसा ए बी का क्या होगा। तो ये बताइए दोस्तों कि आपसे ए बी का मौसा पूछ रहा है तो आखिर वो मौसा कब होता है, जब आर का मान जीरो मिल जाता है तो बी वाला मौसा हो जाता है, यानी कि जब ये जीरो मिलता है तो ये वाला मान हमारा मौसा मिल जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी वाला हो जाएगा मौसा बी आर, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका है सत्रह नंबर, दो क्रमिक सम संख्याओं का एच सी एफ। दो को कोई भी सम संख्या लीजिए, जैसे कि दो चार हो गया, चार छः हो गया, आठ दस हो गया, इन सबका मौसा निकालिए, दो ही मिलेगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है अभाज्य संख्याओं की संख्या होती है, क्या अभाज्य संख्या एक होता है या फिर सौ होता है या फिर शून्य होता है या फिर अनेक होता है? तो जी हाँ दोस्तों, अभाज्य संख्या अनेक होता है। अभाज्य संख्याओं की संख्या कितनी होती है, अनेक होती है, जैसे दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस तेईस उनतीस इकतीस, ये सब कितना है, बहुत मतलब हो जाएंगे, अनंत होता है, अनेक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि लॉस ए बी बराबर क्या होगा। तो दोस्तों फार्मूला क्या पता है, फार्मूला पता है आपका ए गुणे बी, यानी कि पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर में लॉस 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 ए बी, ठीक है ना, और गुणे मस मस ए बी। तो आपसे क्या पूछा जा रहा है कि लॉस ए बी, तो ये बाहर निकालिएगा तो ए गुणे बी ऊपर और बाटा में लॉस नीचे हो जाएगा, तो ए गुणे बी ऊपर और बाटा में आपका मौसा नीचे हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा ना, हाँ ऑप्शन नंबर सी वाला हो जाएगा आपका उत्तर।
ठीक है ना। फार्मूला है, फार्मूला से क्वेश्चन पूछा है, इजी है। और ये क्वेश्चन आपका बीस नंबर है। यहाँ पर टू पॉइंट वन टू, फिर वन वन टू, फिर ट्रिपल वन टू, फिर फोर वन और टू डैश डैश डैश। देखो डैश डैश का मतलब होता है इसकी कोई लिमिट सीमा नहीं है, ये अनंत तक जाएगा, मतलब कि बहुत होगा, बहुत अनंत अनगिनत होगा। तो जिसकी कोई लिमिट सीमा नहीं होती है वो अपरिमेय होता है। ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा दोस्तों, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन इक्कीस नंबर है। ये क्वेश्चन है, यदि मौसा इतना का इतना बराबर इतना है तो इसका लॉसा क्या होगा। तो आपको पता है पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर में लॉसा गुणे मौसा। तो पहली संख्या चौवन गुणे दूसरी संख्या अठहत्तर और बराबर में आपका एल सी मौसा गुणे लॉसा होता है। तो मौसा तो देखो छः दे ही दिया है और आपको बस लॉसा निकालना है कि लॉसा कितना होगा। तो छः नवा चौवन नौ बार में कट जाएगा। अब गुणा कर दीजिए, नौ में आठ में नौ, नौ में अठहत्तर में, तो नौ आठ है बहत्तर का दो, नौ सत तिरसठ और तिरसठ सात सत्तर हो जाएगा। तो सात सौ दो इसका आंसर मिल जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आपका लॉसा कितना मिल जाएगा, सात सौ दो मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन इक्कीस नंबर है कि यदि ए एक परिमेय संख्या है तो एक बटे ए का होगा, बिल्कुल परिमेय होगा। जैसे दोस्तों पाई आपका अपरिमेय होता है तो हम पूछेंगे कि पाई बाई तीन का होगा, तो आप बताइएगा अपरिमेय, क्योंकि ए परिमेय है तो एक बटे ए रहे, एक बटे टू ए रहे, दो गुणे एक रहे, दो गुणे पाँच रहे, कुछ भी रहे, हमारा परिमेय ही मिलेगा। ओके, अगला क्वेश्चन बाईस नंबर है कि परिमेय संख्याओं का सामान्य रूप। दोस्तों परिमेय संख्याओं का सामान्य रूप होता है पी बटे क्यू। अगर पी बटे क्यू के रूप में कोई भी संख्या रहता है वो परिमेय बन जाएगा। जैसे कि पाई क्या है आपका अपरिमेय है, अपरिमेय है, लेकिन इसका मान अगर बाईस बटे सात रखेंगे ना तो ये पी बटे क्यू के रूप में बदल गया, तो ये आपका परिमेय बदल जाएगा। ये एक दोस्तों चौंकाने वाला क्वेश्चन है कि जब पाई के फॉर्मेट में रहेगा तो अपरिमेय, लेकिन उसका मान रख देंगे तो परिमेय हो जाएगा क्योंकि वो पी बटे क्यू के रूप में आ जाता है। अगला क्वेश्चन आपका है दोस्तों कि विभाजन एल्गोरिथम ए बराबर बी क्यू प्लस are में आर का मान जीरो जीरो से बड़ा और उधर बी से छोटा में ए को कहा जाता है, तो ए हमारा भाज्य होता है, भाज्य बराबर भागफल, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल होता है ना। अगला क्वेश्चन है अंक गणित का आधारभूत, अंक गणित का आधारभूत परिमेय किस गणितज्ञ ने प्रतिपादित किया था? गॉस ने। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर दोस्तों हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है यूक्लिड विभाजन का प्रयोग करने के क्रम में जब शून्य प्राप्त होता है तब उस चरण का भाजक होता है, तो उस चरण का भाजक क्या होता है? मौसा होता है। ऑप्शन नंबर मतलब कि जब आर का मान दोस्तों जीरो प्राप्त होता है तो समझ लेते हैं हम लोग मौसा का मान निकल गया, हम लोग समझ लेते हैं कि मौसा का मान हमारा मिल गया। ओके, छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, दो कौन से संख्या है? दोस्तों दो सम भी है और अभाज्य भी है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी पर टिक लगाएंगे, सम और अभाज्य दोनों है, सम संख्या भी है और अभाज्य संख्या भी है। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि एक कौन सी संख्या है? तो एक दोस्तों प्रकृत संख्या भी है, पूर्ण संख्या में भी आ जाएगा, और आपका किस में आएगा, और किस में आएगा, और किस में, अभाज्य तो होगा नहीं, इसलिए दोस्तों देखो अभाज्य तो न, ना होगा, यौगिक भी ना होगा, इसलिए सअभाज्य होगा। सअभाज्य में सभी आ जाएंगे। ओके, तो ऑप्शन हमारा आपका बी वाला हो जाएगा, सअभाज्य हो जाएगा, क्योंकि एक हमारा पूर्ण है, प्रकृत है, सब है ना, तो इसलिए हमारा सअभाज्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका है कि ए और बी सअभाज्य संख्या कहलाते हैं यदि ए और बी अगर सअभाज्य संख्या तभी कहलाएंगे जब ए और बी का मौसम क्या होगा, एकदम एक के बराबर होगा, यानी कि अट्ठाईस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है ना। तो दोस्तों ये आपको इतना इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट objective question मैंने आपको बताया। ये वीडियो आपको कैसा लगा, किस किस क्वेश्चन में डाउट अभी है या फिर किस किस क्वेश्चन में डाउट नहीं है, आप ज़रूर बताइएगा। आपको इस क्वेश्चन में डाउट होगा एक कमा जीरो का मौसम सर ए कैसे होगा, ए कैसे होगा। दोस्तों हमेशा याद रखना, कोई भी संख्या का अगर साथ में जीरो रहता है ना तो उसका मौसम, उसका जो मान संख्या रहता है ना वही हो जाता है, चाहे पाँच कमा जीरो हो, चाहे वो दस कमा जीरो हो, चाहे वो सात कमा जीरो हो, इसका मौसम जो संख्या है ना वही हो जाएगा, सात दस पाँच ए ये हो जाएगा। आपको याद रखना है, सिंपल मैंने आपको बता दिया। और उसके पिछले वाला क्वेश्चन एक कमा वन का मौसम क्या होगा, एक होगा, वो मैंने आपको सॉल्व करके बता ही दिया। ओके, अगर कोई भी डाउट है तब हमें ज़रूर पूछिएगा, और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है।